हाई फ्रेंड्स वेलकम डू लवली मॉम्सुर्ट का निकाप बहुत बहुत सवागत है आपका मेरे स्चैनल पे तो आज हम बात करने वाले हैं कि आपको अपनी प्रेइंशी में आइडिली कितने अल्टर साउंड खाने चाहिए कितने अल्टर साउंड जो है रिक्वायर होते तो next ultrasound जो doctor advise करते हैं वो 11 to 13th week के बीच में करते हैं जो कि बहुत important scan होता है उसे हम NB or NT scan कहते हैं जो कि basically आपका 3 months के अंदर या 3 months के complete होने पर कराया जाता है next scan जो होता है वो होता है आपका 20th week में यानि 5th month में इसे हम anomaly scan कहते हैं और ये भी बहुत ही जादा important scan होता है क्योंकि इसमें doctor आपके baby के एक एक part को check करके बताते हैं और आपको या आशवासन दिया जाता है कि आपका baby एकदम ठीक है इसके बाद अगर आपकी pregnancy एकदम normal चल रही है तो next ultrasound जो होगा 28 to 30 weeks में होता है जिसे basically growth scan भी का जाता है इसमें भी आपके baby की सिर्फ growth देखी जाती है कि आपका baby properly grow कर रहा है या नहीं कर रहा है next scan जो होता है वो होता है 32 to 34 week के बीच में इसे हम color doppler scan कहते हैं इसमें भी यही देखा जाता है कि आपके पेट में आपके baby को कोई problem तो नहीं है उसके सभी parts में proper blood flow जा रहा है या नहीं जा रहा है या कोई भी blood की restriction तो नहीं है अगर आपकी pregnancy में कोई भी complication नहीं है तो यह चार मोटे मोटे scan या ultrasound है जो doctor आपको advise करेंगे बट अगर आपकी pregnancy में आपको high blood pressure या diabetes या किसी और तरीके की problem है तो ultrasound जो है इस से जाधा हो सकते है क्योंकि doctor को baby की growth को continuously monitor करना पड़ता है ताकि आपके baby की health को कोई भी issue ना हो I hope friends आप भी अपने सारे scan proper time पे कराते हैं and please अपने जितने भी ultrasound रो scan है properly time पे करायेगा तो आपका baby जो है एकदम healthy deliver हो सके